सो नमस्कार, कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होंगे। एंड आज है टेंथ ऑफ अक्टूबर, एक ऐसी डेट जिसका इंतजार सभी सीयूईटी के स्टूडेंट्स बेसब्री से कर रहे थे। क्योंकि देखिए टेंथ ऑफ अक्टूबर को दो तीन चीज़ें होने वाली हैं। सबसे पहले ये कि आपका जो phase one and phase two है वो यहाँ पर क्लोज हो जाएगा टेंथ ऑफ अक्टूबर के बाद, आप फिल नहीं कर पाएंगे, तो ये तो देखो होने ही वाला है। और हाँ, अगर कोई एक्सटेंड होता है इसमें डेट तो आपका नोटिस आ जाएगा, बट अभी तक कोई भी नोटिस ऐसा नहीं आया कि आपकी डेट एक्सटेंड होने वाली है। तो अभी तक तो आप ये लगा के चलिए कि टेंथ ऑफ अक्टूबर ही आपकी लास्ट डेट है phase one and phase two के लिए, राइट। इसके अलावा स्टूडेंट्स बेसब्री से इंतजार इसलिए कर रहे थे क्योंकि यहाँ पर लिखा हुआ था कि आपकी फर्स्ट merit list जो है वो नोटिफाई कर दी जाएगी टेंथ ऑफ अक्टूबर को ही। लेकिन अगेन उससे रिलेटेड भी अभी तक जब तक मैं वीडियो, मैं वीडियो बना रहा हूँ तब तक तो कोई भी नोटिस नहीं आया आपकी merit list को लेकर के भी। तो देखिए यहाँ पर मैं आपको कुछ पॉसिबिलिटीज़ बता देता हूँ ताकि स्टूडेंट जो पैनिक के अंदर है थोड़ा सा पैनिक कम हो जाए। <clears throat> तो देखिए पॉसिबिलिटी नंबर वन ये है कि भाई आपके सबसे पहले तो, आपके जो फॉर्म्स है वो क्लोज हो जाएंगे, देन उसके बाद हो सकता है आपकी सिमुलेटेड लिस्ट आए और कुछ घंटों के बाद आपकी जो merit list है वो आ सकती है। लेकिन इसकी पॉसिबिलिटी थोड़ी सी यहाँ पर मुझे कम लग रही है, क्योंकि यहाँ पर दूसरी जो पॉसिबिलिटी है वो ये है कि उसके अंदर नोटिस के अंदर जो पहले नोटिस आया था उसके अंदर लिखा हुआ था कि टेंथ ऑफ अक्टूबर को आपकी फर्स्ट merit list नोटिफाई की जाएगी। अब नोटिफाई करने का मतलब ये भी हो सकता है कि नो, नो, आपकी merit list आ जाए, या फिर नोटिफाई करने का ये मतलब हो सकता है कि आपका कोई नोटिस आ जाए कि भाई दो या तीन दिन के बाद आपकी फर्स्ट merit list आने वाली है। तो ये दो अलग अलग पॉसिबिलिटी हो सकती है। अब अगर ऐसा हुआ तो ऐसा हो सकता है, मान लीजिए आपके फॉर्म क्लोज हुए, सिमुलेटेड लिस्ट आई, फिर कोई नोटिस आ गया कि भाई आपके दो या तीन दिन के बाद आपकी फर्स्ट merit list आने वाली है। और इसकी जो पॉसिबिलिटी है वो मुझे थोड़ी सी ज़्यादा यहाँ पर लग रही है, क्योंकि अभी तक सिमुलेटेड लिस्ट भी आपकी नहीं आई है और कोई भी नोटिस इस तरह का नहीं आया है। तो जितने भी स्टूडेंट फिलहाल पैनिक के अंदर है, टेंशन में कि कब merit list आएगी, कब मैं देख पाऊंगा, क्या होगा क्या नहीं होगा, तो भाई टेंशन बिल्कुल भी मत लो, कोई भी नोटिस अभी नहीं आया है। जैसे ही कोई नोटिस आएगा मैं आपको एग्जैक्टली बता दूंगा कि भाई क्या आपका प्रोसीजर होने वाला है, किस तरह आपका एडमिशन होगा, स्टेप बाय स्टेप। तो टेंशन बिल्कुल भी यहाँ पर आपको नहीं लेनी है, राइट। <clears throat> गला काफ़ी खराब है मेरा <clears throat> काफ़ी दिनों से। सो आई होप आप समझ चुके हैं कि भाई बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी है। और फिलहाल आपकी सिमुलेटेड लिस्ट आएगी जिसके अंदर आपको पता चलेगा कि आपकी रियल लिस्ट आपको किस तरह से देखनी है, किस तरह से आपको सारे के सारे कॉलेज दिखेंगे, किस तरह से आपको पता चलेगा कि किस कॉलेज के अंदर आपका एडमिशन हो रहा है। उसके बेसिस पर आपको फिर आपको जो रियल लिस्ट है वो आपको वहाँ पर देखनी होगी और आप हैबिचुअल हो जाएगी रियल लिस्ट को देखने के लिए सिमुलेटेड, सिमुलेटेड लिस्ट देखने के बाद। तो इसलिए पहले सिमुलेटेड लिस्ट आएगी फिर आपकी merit list आएगी। तो हो सकता है शायद नोटिस आ जाए कोई कि भाई कब आने वाली है, ज़रूरी नहीं कि आज ही आपकी फर्स्ट merit list आ जाए, क्योंकि वहाँ पर लिखा हुआ था कि नोटिफाई हम लोग करने वाले हैं, राइट। तो ये भी एक पॉसिबिलिटी है। टेंशन मत लो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आती रहेंगी और मैं आपको बताता रहूँगा किस तरह से आपका फाइनल एडमिशन होने वाला है। और जो भी नोटिस आएगा भाई आपको सबसे पहले यहाँ पर पता चल जाएगा।